अस्सलाम वालेकुम, welcome है Reda food factory YouTube channel पर। कैसे हैं आप सब? आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही स्पेशल Oreo cupcakes की रेसिपी लेके आई हूँ। विदाउट oven बनाना सिखा रही हूँ। एक सब्सक्राइबर ने रिक्वेस्ट की थी कि Oreo cupcake बनाना सिखाएं, तो मैंने कहा ज़रूर सिखाऊंगी मैं। और आपने आज की वीडियो पूरी देखनी है ताकि आपको रेसिपी की अच्छे से समझ आ सके। बग़ैर टाइम वेस्ट किए रेसिपी शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले एक बड़े साइज़ के बोल में मैंने दो अदद अंडे डाले हैं। अब यहाँ पे एट टेबल स्पून यानी कि आठ खाने का चम्मच चीनी है, जो कि आधा Cup के बराबर है। पिसी हुई चीनी इस्तेमाल ना कीजिएगा, जो रेगुलर शुगर होती है वही डालिएगा। अंडे की स्मेल ख़त्म करने के लिए इसके अंदर पाँच से छः ड्रॉप यानी कि पाँच से छः कतरे vanilla essence के ऐड होंगे। आप कोई सा भी एसेंस इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आपने इन तीनों चीज़ों को ऐसे ही मिक्स कर लेना है। अभी मशीन ऑन नहीं करनी वरना चीनी बाहर गिर जाएगी। जैसे थोड़ी सी चीज़ें मिक्स हो जाए तो आपने इसको बीट करना शुरू करना है। मशीन ऑन कर देनी है। इसको पाँच से छः मिनट के लिए बीट करेंगे। आपने अंडे, चीनी और एसेंस को इतना बीट करना है कि चीनी और ये सब चीज़ें यकजान हो जाए, इनका कलर चेंज होने लगे। सिर्फ कलर ही चेंज नहीं करना, चीनी भी बहुत अच्छे से मिक्स करनी है क्योंकि चीनी दानेदार है, इसको मिक्स करने में ज़रा टाइम लगेगा। अगर आपके पास ये मशीन नहीं है तो आप हैंड विस्क का इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे भी ये तीनों चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएंगी। उससे आपकी स्पीड पर डिपेंड करता है, जितनी ज़्यादा स्पीड होगी उतनी जल्दी अंडे, चीनी और एसेंस मिक्स होगा। तो यहाँ पे देखिए अंडे, चीनी और जो एसेंस है बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसके अंदर डालेंगे ऑयल। मशीन से अब मिक्स नहीं करना, आपने कोई भी स्पैचुला ले लेना या चम्मच ले लेना है। अब इसमें मैंने सिक्स टेबल स्पून ऑयल ऐड किया है। सारे इंग्रेडिएंट्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी, आप वहां जाके नोट कर सकते हैं। अब जी सब चीज़ें मिक्स हो जाए तो ड्राई इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। एक Cup मैंने यहाँ पे मैदा लिया है, वन टीस्पून इसके अंदर Baking powder ऐड होगा यानी कि एक चाय का चम्मच। और ये मीठा सोडा नहीं है, ये Baking powder है। दोनों चीज़ों को अच्छे से छान के डालिएगा, फिर ही केक अच्छा बनेगा। और एक टाइम में ही मैंने सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स छान के इसमें डाल दिए। अब आपने इसको कट एंड फोल्ड के मेथड से मिक्स करना है, जैसे आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है। पहले मैं फोल्ड कर रही हूँ और मैं कट कर रही हूँ। यहाँ पे वीडियो की स्पीड ज़रा ज़्यादा इसलिए लग रहा है कि मैं स्पीड से मिक्स कर रही हूँ, वैसे यहाँ बहुत आहिस्ता आहिस्ता मैं मिक्स कर रही हूँ। और जितनी आहिस्ता आप बैटर को मिक्स करेंगे उतना ही ज़बरदस्त बैटर तैयार होगा। अब ये कुछ इस तरह का थिक सा बैटर तैयार हो गया है। अब इसके अंदर जाएगा दूध, टू टेबल स्पून अभी मैंने इसमें दूध डाला है। और सेम उसी तरीके से कट एंड फोल्ड के मेथड से मैं इसको आहिस्ता आहिस्ता मिक्स करूँगी। आपने बैटर को ओवर मिक्स नहीं करना। अगर आप बहुत ज़्यादा इसको फेंटेंगे ना, जैसे अंडा फेंटते हैं ऐसे नहीं फेंटना, वरना ये जो बैटर है बन तो सही जाएगा लेकिन केक सख्त बनेगा। अच्छा जी, टू टेबल स्पून मिल्क जब मिक्स हो जाए तो इसके अंदर वन टेबल स्पून मज़ीद इसके अंदर ऐड करेंगे मिल्क। टोटल थ्री टेबल स्पून मैंने इसमें दूध डाला है। दूध रूम टेम्परेचर पर था, ठंडा नहीं था।
ये देखिए जी माशाल्लाह से कितना फ्लोई सा बैटर हमारा तैयार हो गया है, बिल्कुल लम्प फ्री तैयार हुआ है। अब जी सबसे मेन इंग्रेडिएंट Oreo biscuits हैं। तो Oreo biscuits के मैंने टू पैकेट्स लिए हैं, एक बिस्किट में थ्री, ओ सॉरी एक पैकेट में थ्री बिस्किट्स हैं, तो टोटल सिक्स बिस्किट्स इसमें बैटर में डालेंगे। कोई से भी फ्लेवर के Oreo biscuits लें, क्रीम वनीला क्रीम वाले मैं यूज़ कर रही हूँ, आप चॉकलेट क्रीम वाले भी यूज़ कर सकते हैं, स्ट्रॉबेरी वाले भी यूज़ कर सकते हैं। अब जी इस पॉइंट पे देखिए गौर से कि आपने Oreo बिस्किट को ना चार हिस्सों में डिवाइड करके डालना, ज़्यादा इसके बारीक बारीक पीस नहीं करने वरना फिर वो बैटर ख़राब सा हो जाएगा। बस इस तरह से हाथ की मदद से तीन चार पीसेस करके डाल देने और इसकी क्रीम अंदर से आपने ऐसे ही डाल देनी है, निकालनी नहीं है। तो जी अब बस इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ज़्यादा Oreo biscuits ना डालिएगा वरना बैटर कम हो जाएगा, Oreo बिस्किट ज़्यादा हो जाएंगे तो फिर वो सही से बेक नहीं होगा, ठीक है। तो देखिए जी माशाल्लाह से ज़बरदस्त हमारा Oreo का जो बैटर है वो तैयार हो गया है। अब जी मैंने यहाँ पे एक ली है ट्रे, Cupcake ट्रे है, इसके अंदर डालेंगे लाइनर। ये Cupcake लाइनर्स आपको इजीली मार्केट से मिल जाएंगे। अगर आपके पास ये Cupcake लाइनर्स नहीं है तो आप डायरेक्ट Cupcake की ट्रे में ऑयल लगा के बैटर डाल के cupcakes बना सकते हैं। तो जी अब इस Cupcake लाइनर में ऑयल लगाने की आपको बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, मैं डायरेक्ट ही बैटर डाल रही हूँ क्योंकि बैटर में ऑलरेडी बहुत ज़्यादा ऑयल हमने डाला है। अब आपने देखिए हाफ हाफ जो है ना बैटर इसमें डालना है, मतलब लाइनर को फुल फुल नहीं कर देना, मतलब कि आधा बैटर आपने डालना है। अगर आप फुल इसको भर देंगे ना तो फिर Cupcake की शेप भी अच्छी नहीं आएगी और जो सारा बैटर है वो फूलने के बाद बाहर निकल जाएगा तो वो फिर सारा ख़राब हो जाएगा। तो बस अब इसको एक दो बार टैप टैप करेंगे। अब आते हैं इसको बेक करने की तरफ। जैसा कि विदाउट oven बना रहे हैं तो मैं पतीले में बनाना सिखा रही हूँ, तो आप कोई सा भी पतीला बड़े साइज़ का ले सकते हैं। इसमें मैंने नमक डाला है और ऊपर एक स्टील का स्टैंड रख दिया और ये Cupcake की ट्रे रख देंगे। अब इसको आपने 20 से 22 मिनट के लिए लो टू medium flame पर बेक करना है और ढक्कन से कवर करके आपने बेक करना है और ढक्कन को बार बार नहीं खोलना, पूरे 22 मिनट बाद आपने चेक करना है। oven में बेक करने की टाइमिंग ये है कि आप 180 डिग्री सेल्सियस पे इसको पूरे 20 मिनट के लिए बेक करें। और ये देखिए जी यहाँ पे फ्लेम इतनी होनी चाहिए जो आपको नज़र आ रही है ना, इस फ्लेम पे आपने इसको 22 मिनट के लिए बेक करना है। यहाँ पे पूरे 22 मिनट हो चुके हैं जी। अब आपके सामने मैंने ढक्कन उठाया है, माशाल्लाह से देखिए कितने ज़बरदस्त Cupcake फूल गए हैं और कितना अच्छा इसका कलर आया है। पतीले में विदाउट oven आप बहुत अच्छे से cupcakes बेक कर सकते हैं। अब आप Cupcake को ठंडा होने के लिए रख दें। अब आते हैं इसकी क्रीम बनाने की तरफ। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे तीन पैकेट Oreo biscuits के लिए हैं, जिसको मैं इस तरह से खोल के रख रही हूँ। आपने इसकी क्रीम इसमें से निकालनी है क्योंकि हमने इसका पाउडर बनाना है, तो आप क्रीम अंदर डालेंगे तो पाउडर अच्छा नहीं बनेगा। क्रीम को वेस्ट नहीं करेंगे, वो मैं बताती हूँ क्या करेंगे। आपने पहले क्रीम को बस साइड पे निकालते जाना है और बिस्किट को दो दो हिस्सों में डिवाइड करके वो जो मिक्सी जार होता है ना उसमें डाल देना है। और ये जो क्रीम है ना इसको हम रख देंगे साइड पे, ये बाद में इस्तेमाल में आएगी। और ये जो बिस्किट्स है अब आपने इसको बहुत अच्छे से क्रश कर लेना है। जो मिक्सी होती है जिसमें मसाले पीसे जाते हैं उसी में आपने इसको पीस लेना है, बहुत अच्छा पाउडर बना लेना है। तो देखिए यहाँ पे इसको मैंने बहुत अच्छे से पीस लिया, ये Oreo के बहुत अच्छा सा पाउडर बन गया है। इसमें साबुत Oreo कोई भी नहीं होना चाहिए वरना ना फिर वो फ्रॉस्टिंग अच्छी नहीं बनेगी।
अब आते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। जो यहाँ पे क्रीम है ना, मैं Whipping cream इस्तेमाल कर रही हूँ जो केक्स पे लगाई जाती है। सिंपल क्रीम इस्तेमाल नहीं होगी वरना फिर फ्रॉस्टिंग अच्छी नहीं बनेगी। आप कोई से भी ब्रांड की Whipping cream इस्तेमाल कर सकते हैं, मैं ये वाली यूज़ कर रही हूँ। और अब बिल्कुल ठंडी Whipping cream की ज़रूरत है तो मैंने डेढ़ Cup यख ठंडी Whipping cream एक बोल में डाली है। अगर आप गर्मियों में बना रहे हैं तब भी ठंडी लेनी है, सर्दियों में बना रहे हैं तब भी ठंडी क्रीम ही इस्तेमाल होगी, फिर ही क्रीम अच्छे से विप्ड होती है। अब जी इसको मैं अच्छे से बीट कर रही हूँ इलेक्ट्रिक बीटर से। इसको पाँच से छः मिनट लगते हैं, ये साइज़ में डबल हो जाती है। अगर आपके पास ये मशीन नहीं है तो आप हैंड विस्क से भी इसको मिक्स कर सकते हैं, जो हर घर में बीटर होता है। बहुत अच्छे से इसे मिक्स किया है। अब जो Oreo biscuits वाली क्रीम थी वो भी इसमें डाल देंगे, इससे मज़ीद अच्छा फ्लेवर हो जाता है। और एक और बात, जो Whipping cream है ये ऑलरेडी मीठी होती है। अगर आपकी Whipping cream मीठी नहीं है तो आपने इसमें चार खाने का चम्मच पिसी हुई चीनी डाल देनी है। तो अब इसके अंदर डाल देंगे Oreo के जो हमने क्रश करके रखे थे कुकीज़। और आपने जो है ना इसको चम्मच से या फिर स्पैचुला से मिक्स करना है, इस पॉइंट पे मशीन का इस्तेमाल नहीं करना। तो बस अच्छे से अब मैं इसे मिक्स कर रही हूँ। ये ज़बरदस्ती हमारी फ्रॉस्टिंग कह लें, क्रीम कह लें, ये हमारी ज़बरदस्ती क्रीम तैयार हो गई है। थोड़े से मैंने Oreo biscuits बचा लिए हैं क्रश किए हुए, ये बाद में डिज़ाइनिंग के लिए काम आएंगे। अब मैंने एक पाइपिंग बैग लिया है, इसको आगे से थोड़ा सा कट कर लेंगे और बग़ैर नोज़ल के, बग़ैर किसी डिज़ाइनिंग के आपने ना इसको बस डिज़ाइन कर लेना है, <laughs> मतलब सिंपल सी डिज़ाइनिंग होगी। अब आपने इसके अंदर जो ये फिल कर देनी है क्रीम। और अब हम इसकी डिज़ाइनिंग की तरफ आने से पहले आपको cupcakes दिखा देते हैं। देखिए जी बिल्कुल अच्छे से रूम टेम्परेचर पर आ गए हैं। गरम गरम cupcakes पे आपने डिज़ाइनिंग नहीं करनी वरना फिर वो पिघल जाएगी। सिंपल से इस पर डिज़ाइनिंग कर लें जैसी डिज़ाइनिंग आपको पसंद है। आप इसको क्रीम के बगैर भी खाएंगे तो बहुत टेस्टी लगेंगे। अब Oreo biscuits को ऊपर मैं कट करके लगा रही हूँ, दो हिस्सों में मैंने डिवाइड किया है बिस्किट को, उसको ऐसे डिज़ाइन कर रही हूँ। ये डिज़ाइनिंग आप पे डिपेंड करता है, जैसी आपको पसंद है आप वैसी कर सकते हैं। मैं सिंपल से इसकी डिज़ाइनिंग की है और जो Oreo की कुकीज़ को क्रश करके रखा था वो मैंने स्प्रिंकल कर दिया है और तैयार है जी मज़ेदार हमारे Oreo cupcakes. और इसको आप ठंडा करके खाएंगे तो ज़्यादा मज़े के लगेंगे। फ्रिज में रख दें और आप इसको दो से तीन दिन तक फ्रिज में रख के आराम से खा सकते हैं, ये ख़राब नहीं होंगे। मज़ेदार Oreo cupcakes तैयार है। इसका टेक्सचर मैं आपको अंदर से चेक करा देती हूँ। बहुत ही परफेक्ट बेक होते हैं, easy recipe है। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, ऐसे नहीं जाइएगा प्लीज़। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि मैंने और बहुत अच्छी अच्छी रेसिपीज़ आपको सिखाई हुई हैं और मज़ीद सिखाती रहूँगी। ये थी मेरी आज के Oreo cupcakes की रेसिपी, उम्मीद करती हूँ पसंद आई होगी। और कोई रेसिपी सीखनी है तो कमेंट करके बताइएगा, मैं ज़रूर सिखाऊंगी। और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, रेड सब्सक्राइब के बटन पे क्लिक करें, घंटी के निशान को दबाएं, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। इंशाल्लाह मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़, खुश रहें।